Hi guys, my name is Nitish and you are welcome to my YouTube channel. इस video में भी हम लोग अपना Deep Learning प्लेलिस्ट कंटिन्यू करेंगे। सो, अगर आपको याद होगा हमने पिछले दो वीडियोस में LSTM स्टार्ट किया था। आ, हमने LSTM क्या होता है ये पढ़ा था और फिर LSTM कैसे काम करता है, उसका Architechture क्या होता है वो भी हमने बहुत detail में लास्ट video में पढ़ा। And I think this is the right time कि हम LSTM को यूज़ करके एक छोटा सा प्रोजेक्ट बनाएं, because project बनाने के केस में आप बहुत सीखते हो। तो मेरे पास मल्टीपल ऑप्शंस थे कि मैं कौन सा प्रोजेक्ट आपसे बनवाऊँ, बट मैंने जो चूज़ किया है वो एक बहुत इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट है। So we are going to build a next word predictor using LSTM। ठीक है, तो इस video में हम लोग uh, सबसे पहले तो समझेंगे कि Next Word Predictor होता क्या है, और फिर हम लोग uh, एक डेटा सेट को लेकर के Next Word Predictor बनाएंगे यूजिंग LSTM। काफ़ी detail में मैं आपको पूरा का पूरा Architechture एंड इंटरनल वर्किंग समझाऊंगा। पूरा का पूरा कोड स्क्रैच से लिखेंगे, आ, सामने मैं आपके टाइप करूंगा सो that आपको पूरा एंड टू एंड समझ में आए। सो या let's start the video.
So guys, start करने के पहले let's just have a small discussion around कि Next Word Predictor होता क्या है। uh, ऐसा नहीं है कि ये कुछ बहुत नया है। ऑनेस्टली uh, हम लोग ये पिछले दस सालों से यूज़ कर रहे हैं जब से स्मार्टफोन्स हमारी लाइफ में आए। सो I am pretty sure आपने स्विफ्ट की जैसा कोई ना कोई कीवर्ड कीबोर्ड यूज़ किया होगा, जहाँ पर आप जैसे ही let's say WhatsApp में कुछ टाइप करते हो तो ऑटोमेटिकली वो कीबोर्ड आपको नेक्स्ट सजेशन देने लग जाता है। इससे आपका टाइपिंग स्पीड इंप्रूव कर जाता है and it's like very important. Like आज के डेट में हम इसके बिना जी भी ना पाए शायद, right? It's so important. Similarly और भी जो सॉफ्टवेयर्स हैं, जैसे कि मैं जीमेल यूज़ करता हूँ बहुत ज़्यादा, आप भी यूज़ करते हो I guess, वहाँ पर ये स्मार्ट करेक्ट या I don't know कुछ नाम है uh, इस फीचर का, स्मार्ट कंपोज या स्मार्ट कंपोज बोल के एक फीचर आया है जीमेल में पिछले एक डेढ़ सालों में, जहाँ पर आप सेंटेंस लिख रहे होते हो और वो आपको आगे का सेंटेंस सजेस्ट कर देता है। ये भी एक एग्जांपल है Next Word Predictor का। इवन जो आपके कोड कंप्लीशन टूल्स होते हैं जहाँ पर आप कोडिंग करते हो, वहाँ पर भी ये फीचर यूज़ किया जाता है। तो इन शॉर्ट ये जो इंटरनेट का डे एंड एज है, वहाँ पर ये next word predictors are very very important because they save you some time. I would not say कि बहुत टाइम बचा लेते हैं, बट आपका काफ़ी मेहनत टाइप करने में जो जाता है वो बचा लेते हैं। So this is a very interesting use case जहाँ पर LSTM बहुत यूज होते हैं। इनफैक्ट uh, अगर आपको पता नहीं है तो स्विफ्ट की जब शुरू शुरू में आया था तो उनका जो फर्स्ट मॉडल था ये काम करवाने के लिए वो LSTM ही था। ओवर the years उन्होंने और complex difficult deep learning models implement किए, but initially they used LSTM as as their main model. ठीक है, तो यही हम लोग करने वाले हैं आज के video में। हम लोग आज के video में एक स्क्रैच से Next Word Predictor बनाएंगे। uh, हम लोग सबसे पहले सीखेंगे कि हम कैसे एक डेटा सेट को लेंगे, उसको कंज्यूमेबल uh, बनाएंगे और उसके ऊपर मॉडल को कैसे ट्रेन करेंगे and things like that. So it would be pretty interesting, आपको बना के मजा आएगा। Let's start. So guys चलो लेट्स स्टार्ट आवर टास्क। हमें बनाना है एक next word predictor using LSTM। अब इस टास्क को एग्जीक्यूट करने के लिए जो सबसे पहली चीज़ आपको चाहिए पड़ेगी वो है एक डेटा सेट जिसके ऊपर आप अपने LSTM को ट्रेन करते हो। सो, मैं जब सोच रहा था इस वीडियो को बनाने के प्रोसेस में कि मुझे क्या डेटा सेट यूज़ करना चाहिए, तो आइडियाज़ तो मेरे दिमाग में बहुत सारे थे। जैसे कि एक आइडिया था कि व्हाट इफ मैं चुटकुलों का एज इन जोक्स का डेटा सेट यूज़ करूं और फिर हमारे पास एक ऐसा मॉडल आ जाएगा जो शायद खुद से जोक्स जनरेट कर पाएगा, या फिर फेमस कोट्स का डेटा सेट यूज़ करूं। तो कैगल पर इस तरह के बहुत सारे डेटा सेट्स अवेलेबल हैं। द ओनली प्रॉब्लम इज कि जब आप उन डेटा सेट्स के ऊपर काम करोगे ना, तो यू वुड रियलाइज कि जो ट्रेनिंग टाइम है आपके मॉडल का वो बहुत ज़्यादा हो जाता है। और सिंस मैं आपको लाइव कोड करके दिखाने वाला हूँ इस वीडियो में, तो it's not possible for me to use such big data sets. तो जस्ट फॉर डेमोन्स्ट्रेशन पर्पजेस मैंने क्या किया है, मैंने डिसाइड किया है कि मैं आपको एक छोटे से डेटा सेट के ऊपर Next Word Predictor बना के दिखाऊंगा। और जो डेटा सेट मैंने फाइनलाइज किया है वो आपकी स्क्रीन पर है। सो uh, ये अगर आप देखो तो ये हमारे DataScience mentorship program का FAQ पेज है, जहां पर जो भी हमारा कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं उनको जो भी डाउट्स हो सकते हैं हमने उसके आंसर एक डॉक्यूमेंट में लिख रखे हैं। तो इस वीडियो में मैं क्या करने वाला हूं, मैं इस डॉक्यूमेंट को यूज करूंगा एज माई डेटा सेट। इस डॉक्यूमेंट के ऊपर I train my LSTM model, and आप देखोगे कि जब मैं उस LSTM मॉडल को रन करूंगा तो उसके जो प्रिडिक्शंस होंगे वो इस डॉक्यूमेंट के बेसिस पर होंगे। सो, मैंने एक गूगल कोलैब Notebook बना लिया है और यहाँ से जितना भी टेक्स्ट था मैंने वो सब कुछ कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर दिया है। सो, ये डेटा सेट बहुत बड़ा नहीं है और काम चलाऊ रिजल्ट्स आ जाएंगे like, but obviously for a good model to build a good model आपको और बड़े डेटा सेट को यूज करना पड़ेगा। तो this is just for demonstration purpose. Okay, now comes the main question कि Next Word Predictor बनेगा कैसे। ठीक है, तो let's discuss the strategy. So strategy point of view से सबसे पहले मैं एक चीज आपको बताता हूं कि आप ये जो Next Word Predictor बनाने की कोशिश कर रहे हो, इसको आप एक्चुअली टेक्स्ट जनरेशन के टास्क में लेबल कर सकते हो। Like eventually what you are going to actually what you are going to build is a text generator.
राइट right? जिसको आप कुछ टेक्स्ट दे रहे हो तो वो नेक्स्ट वर्ड जनरेट कर रहा है, फिर उसका नेक्स्ट कर रहा है, फिर उसका नेक्स्ट कर रहा है। तो in a way what we are doing is we are building a text generator just like ChatGPT, but थोड़ा स्मार्टली प्ले करके हम क्या कर सकते हैं कि इसको एक सुपरवाइज्ड लर्निंग प्रॉब्लम बना सकते हैं। सुपरवाइज लर्निंग प्रॉब्लम बना सकते हैं। सुपरवाइज लर्निंग प्रॉब्लम क्या होता है, जहां पर आपके पास एक डेटा सेट होता है, उस डेटा सेट में कुछ इनपुट वैल्यूज होती हैं और कुछ आउटपुट वैल्यूज होती हैं, और फिर आप क्या करते हो, इस डेटा सेट के ऊपर एक मॉडल को ट्रेन करते हो और उस मॉडल को आप बोलते हो कि देखो इस इनपुट के लिए ये आउटपुट होना चाहिए, इस इनपुट के लिए ये आउटपुट होना चाहिए। और जैसे ही आपका मॉडल सीख जाता है तो आप उसको जैसे ही एक नया इनपुट देते हो तो वो उसके हिसाब से एक आउटपुट का प्रिडिक्शन करता है। This is called a supervised learning task. तो हम क्या करने वाले हैं कि हम अपने इस टेक्स्ट जनरेशन टास्क को एक सुपरवाइज लर्निंग टास्क में कन्वर्ट कर देंगे और फिर सुपरवाइज लर्निंग टास्क को हैंडल करना हमें आता है। तो यहाँ पर जो सबसे बड़ा चैलेंज है ना, वो यही है कि आप इस टेक्स्ट से एक ऐसा डेटा सेट कैसे बनाओगे जहां पर इनपुट और आउटपुट का मैपिंग हो। ठीक है, तो देखो यहीं पर इसका मेन बैकबोन है, the main concept lies here. So this is how we are going to create a data set. ध्यान से देखना। सो, हमारे पास जो टेक्स्ट है उसमें मल्टीपल सेंटेंसेस हैं, जैसे कि थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं हमारा सेंटेंस है hi my name is Nitish. This is the first sentence. The second sentence is I live in Gurgaon, और इस तरीके से और भी सेंटेंसेस हैं। मेरा टारगेट क्या है, मेरा गोल क्या है कि मैं इससे एक नया डेटा सेट बनाना चाहता हूं जहां पर इनपुट और आउटपुट इस तरीके से हमारा डेटा अरेंज्ड हो। ठीक है, तो देखो कैसे करेंगे हम इस पूरे काम को। हम हर बार एक सेंटेंस को लेंगे, जैसे मैं सबसे पहले इस सेंटेंस को ले रहा हूं, hi my name is Nitish, and what I will do is कि मैं हमेशा इस सेंटेंस को टोकन बाय टोकन लूंगा, as in word by word लूंगा, रफली आप ऐसे समझो। जैसे कि hi my name is Nitish को मैं क्या करूंगा, मैं बोलूंगा कि जैसे ही हाय आता है तो उसका next word as in output होना चाहिए माई। ठीक है, जैसे ही हाय माई आता है उसका आउटपुट होना चाहिए नेम। जैसे ही हाय माई नेम आएगा इसका आउटपुट होना चाहिए इज, और जैसे ही हाय माई नेम इज आएगा उसका आउटपुट होना चाहिए नितिश।
ठीक है, फिर सिमिलरली हम अगले सेंटेंस में जाएंगे और हम बोलेंगे जैसे ही आई आएगा मेरा आउटपुट होना चाहिए लिव, जैसे ही आई लिव आएगा मेरा आउटपुट होना चाहिए इन, जैसे ही आई लिव इन आएगा मेरा आउटपुट होना चाहिए गुड़गांव। और ये मेरा बन गया इनपुट सेट और ये बन गया मेरा आउटपुट सेट। और ऐसा मैं अपने हर सेंटेंस के लिए करूंगा तो मेरे पास ये एक बड़ा सा डेटा सेट क्रिएट हो जाएगा और इस डेटा सेट के ऊपर मैं अपने LSTM मॉडल को ट्रेन करूंगा और फिर LSTM मॉडल को हम जैसे ही एक नया इनपुट देंगे वो एक आउटपुट प्रेडिक्ट करने की कोशिश करेगा। This is the basic gist जिस तरीके से आपने सुपरवाइज्ड Machine Learning में कन्वर्ट किया। अब बस एक प्रॉब्लम है और वो प्रॉब्लम ये है कि आपको पता होगा कि आपके Machine Learning and Deep Learning models they don't understand English और for that matter any language. What they understand is numbers. तो आप यहाँ पर इस तरीके से हाई और माई, हाई माई नेम ये सब नहीं भेज सकते because these are English words. तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको सबसे पहले अपने इस टेक्स्ट को नंबर्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ठीक है, जैसे कि मान लो हम डिसाइड करते हैं कि हाई का मतलब वन है, माई का मतलब टू है, नेम का मतलब थ्री है, इसका मतलब फोर है, नितिश का मतलब फाइव है। This is six, this is seven, this is eight, this is nine. तो अब ये डेटा सेट ऐसा दिखाई देगा, हाई के बदले आ जाएगा वन और माई के बदले आ जाएगा टू और this will be inside a NumPy array और अ पाइथन लिस्ट। ठीक है, फिर यहां पर आ जाएगा वन टू, तो output will be three, one two three, output will be four. फिर आ जाएगा five, sorry one two three four, output will be five. Then output is, uh, input is six, output will be seven, six seven, output will be eight. And now this will become my input and this will become my output. And now the good part is कि हमारा जो LSTM है वो इस तरह के इनपुट्स को हैंडल करने के लिए आ, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ठीक है, तो this is the strategy that we are going to use. एक बार अगर आप इस फॉर्मेट में ले आते हो अपने डेटा को, उसके बाद आपका फिफ्टी परसेंट टास्क हो गया। उसके बाद, उसके बाद आपको बस एक LSTM Architechture बनाना है जो इस डेटा पे ट्रेन होगा और प्रिडिक्शन करेगा। ठीक है, तो स्टेप बाय स्टेप करते हैं। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे हम इस टेक्स्ट को इस फॉर्मेट में लेके आएंगे। This is our first goal. अब गाइस सबसे पहले हम लोग क्या करने वाले हैं कि हमारे डेटा सेट में जितने भी वर्ड्स हैं ना, उनको हम लोग एक इंडेक्स असाइन करेंगे, एक नंबर असाइन करेंगे, सो that आगे हमें काम करने में आसानी हो जाए। ठीक है, और ये काम करने के लिए हम लोग, अ, केरास के अंदर एक टोकनाइजर बोल करके क्लास uh, है, उसको यूज करेंगे। So I just import the libraries. सबसे पहले I import TensorFlow as TF and from TensorFlow के अंदर Keras dot pre processing dot text के अंदर I will import tokenizer. This is the class. And next what we'll do is we'll create a an object of tokenizer class. Let's call it small में tokenizer. Now what we'll do is कि tokenizer जो हमारा ऑब्जेक्ट है इसके पास बहुत सारे मेथड्स हैं। इनमें से एक मेथड है फिट ऑन टेक्स्ट बोल के। हम इसके अंदर अपने इस टेक्स्ट को भेजेंगे जिसका नाम है FAQs। ऑलवेज रिमेंबर, जब भी आप कुछ भी टेक्स्ट भेज रहे हो आप मल्टीपल टेक्स्ट भेज सकते हो, इसीलिए आपका इनपुट जो होता है वो एक लिस्ट के अंदर जाता है, ठीक है। और आप इसको रन कर दोगे एंड दैट्स डन। अब अगर आपको देखना है कि आपके सारे के सारे वर्ड्स को कौन से नंबर्स एलोकेट हुए हैं, तो आपके पास एक एट्रीब्यूट होता है वर्ड इंडेक्स। इसके ऊपर आप जैसे ही रन करोगे आपको एक डिक्शनरी मिल जाएगा और उस डिक्शनरी में यू वुड सी कि हर वर्ड को क्या नंबर मिला हुआ है, लाइक दिस, ठीक है। तो हमारे पास जितने भी यूनिक टोकन्स थे जो टोकनाइजर को लगा कि उनको टोकन बनाना चाहिए, उन सारे टोकन्स को, जैसे कि यू कैन सी ऐसे भी कुछ वर्ड्स हैं या सेंटेंसेस हैं, तो इनको भी उसने एक टोकन नंबर असाइन किया है, यू कैन सी, ठीक है। तो पहला काम हमारा हो गया, हमने हमारे सारे वर्ड्स को एक एक नंबर असाइन कर दिया। अब यहाँ से हमारा अगला काम शुरू होता है। हमारा अगला काम क्या है कि हम सेंटेंस बाय सेंटेंस जाएँगे और ये वाला डेटा सेट क्रिएट करने की कोशिश करेंगे। ये वाला डेटा सेट हम लोग क्रिएट करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो the first thing that will do is कि we will find out all the sentences that are present in our data set. So what I'll do is I'll just write a simple code. So I would write for sentence in FAQs dot split. मैं अपने पूरे के पूरे डेटा सेट को स्प्लिट कर रहा हूँ स्लैश एन के बेसिस पे, लाइन चेंज के बेसिस पे, and I would like to show you what are the sentences that are present in our data set. So you can see This is the first sentence, this is the second sentence, this is the third sentence, fourth sentence and so on. Basically मैंने सेंटेंस बाय सेंटेंस अपने पूरे के पूरे, अ, डेटा सेट को ब्रेक डाउन कर दिया। अब हमें क्या करना है कि हमें सबसे पहले ये जो वर्ड्स हैं इनको नंबर्स में कन्वर्ट करना है। सो, देखो हम क्या करेंगे, हम फिर से टोकनाइजर क्लास को यूज करेंगे। टोकनाइजर के अंदर एक और मेथड होता है जिसको हम बोलते हैं टेक्स्ट टू सीक्वेंसेस, और इसके अंदर हम क्या करेंगे, हम अपने सेंटेंस को भेज देंगे और ये क्या करेगा, उस सेंटेंस को बेस्ड ऑन पुराना जो डेटा है विच इज दिस वन, इसके बेसिस पे नंबर्स में कन्वर्ट कर देगा। Let me show you. Hmm, print नहीं हुआ, so what we can do is we can print just to show you कि क्या चल रहा है। You can see. सो जो हमारा पहला सेंटेंस था अबाउट द प्रोग्राम, अगर आप ऊपर जाओ तो आपको यहाँ पे 93 में दिखाई देगा about. Let me quickly show you. 93 is about, 1 क्या है द, द, और लास्ट में क्या है 13, तो 13 इज प्रोग्राम। तो इस तरीके से हमने क्या किया, हमने हमारे पूरे के पूरे सेंटेंसेस को नंबर्स में रिप्रेजेंट कर दिया। ठीक है, ऑल्सो ये डबल लिस्ट क्रिएट हो गया, इससे बचने के लिए will just take the zeroth item out, जिससे हमारे पास सारे सेंटेंसेस एक एक लिस्ट में आ जाएँगे। माय बैड, हमें ये स्टेटमेंट प्रिंट के अंदर लगाना चाहिए। यप, ठीक है। सो ये मेरे पास आ गया सारे, सारे के सारे सेंटेंसेस का न्यूमेरिक रिप्रेजेंटेशन। ठीक है, अब देखो मुझे क्या करना है। यहाँ से थोड़ा सा कोड डिफिकल्ट हो सकता है। जैसे ये पहला जो सेंटेंस है, हमारा जो पहला सेंटेंस है वो है अबाउट द प्रोग्राम, और इसका न्यूमेरिक रिप्रेजेंटेशन क्या है 93 1 13। अब इससे हमें डेटा सेट बनाना है, मतलब इनपुट और आउटपुट का कॉम्बो बनाना है। तो सबसे पहले क्या होगा, सिर्फ 93 आएगा और इस 93 के लिए जो आउटपुट होगा वो होगा 1। एक्चुअली 1 ब्रैकेट में नहीं आएगा, इट्स अ स्केलर। फिर अगला होगा 93 एंड 1 और इसका आउटपुट होगा 13। तो ये हमारा फर्स्ट सेंटेंस से बनेगा। सिमिलरली हमारा जो सेकंड सेंटेंस है वो थोड़ा ज़्यादा ही बड़ा है, बट यू अंडरस्टैंड, पहले 11 आएगा तो उसका आउटपुट 7 आएगा, फिर 11 और 7 आएगा उसका आउटपुट 1 आएगा, फिर 11 7 और 1 आएगा उसका आउटपुट 12 होगा, इस तरीके से चलेगा। तो हमें बेसिकली ये जो पूरा का पूरा चीज यहाँ पे क्रिएट हुआ है इससे हमारा डेटा सेट फॉर्म करना है। तो ध्यान से देखो हम कैसे करेंगे ये पूरा चीज। सो हमें एक और लूप चलाना पड़ेगा। सबसे पहले मैं ये प्रिंट स्टेटमेंट हटा रहा हूँ और ये जो हमारे पास आ रहा है इसको मैं एक वेरिएबल में स्टोर कर रहा हूँ। Let's call it tokenized sentence, क्योंकि सेंटेंस को हम टोकनाइज कर चुके हैं। अब हम क्या करेंगे, हम एक लूप चलाएँगे for I in the range of, uh, 1 से लेकर के हमें चलाना पड़ेगा लेंथ ऑफ दिस सेंटेंस तक। जैसे कि अगर आप बात करो पहले सेंटेंस की तो ये लूप स्टार्ट होगा 1 से और लेंथ ऑफ टोकनाइज सेंटेंस मतलब 3 तक जाएगा। तो 1 से 3 मतलब ये लूप 2 बार चलेगा। पहले सेंटेंस के लिए ये लूप 2 बार चलेगा, बेसिकली एन माइनस वन टाइम्स चल रहा है। और अंदर हमें क्या करना है, हमें बेसिकली एक सेंटेंस क्रिएट करना है। So let me show you मैं क्या बोल रहा हूँ। हम टोकनाइज्ड सेंटेंस को लेंगे और उसके अंदर से हम स्लाइसिंग करके ये निकालेंगे आई प्लस वन। ठीक है, समझना इस बात को। आ, इसका क्या मतलब हुआ कि जैसे पहली बार ये लूप चला तो अभी आई का वैल्यू कितना है, 1। तो हम क्या कर रहे हैं, टोकनाइज सेंटेंस जो है which is this entire thing, हम इसके अंदर से शुरू से लेकर के आई प्लस वन मतलब वन प्लस वन मतलब 2 तक, तो हम ये दोनों को उठा रहे हैं 93 और 1 को। फिर लूप जैसी अगली बार चलेगा तो हम शुरू से लेके 3 तक उठा रहे हैं, मतलब 93, 1 और 13। आई होप आपको समझ में आ रहा है। और इसको मैं क्या बुला लेता हूँ, इसको मैं एनग्राम बुला लेता हूँ because this is going to become my ngram. और अब मुझे क्या करना है, बस इस पूरी चीज को एक लिस्ट में ऐड कर देना है। So I will call a list input sequences, और what I will do is input sequences dot append कर लूंगा इस चीज को, and I would run this code. और कुछ गड़बड़ हो गया, माय बैड। एक काम करते हैं, ये इक्वल टू लगाने की जरूरत नहीं है। Yes, we are done. Let's see हमारा काम हुआ या नहीं। सो अगर मैं इनपुट सीक्वेंसेस को रन करता हूँ तो एक बहुत जायंट लिस्ट बन जाएगा। This is basically a two D list. Just wait a second, I will show you कि इसके अंदर क्या है, आपको तुरंत समझ में आ जाएगा। ये देखो, सो सबसे पहले है 93 1, उसके बाद है 93 1 13, फिर नेक्स्ट सेंटेंस स्टार्ट हो गया 11 7, 11 7 1, 11 7 1 12, 11 7 1 12 42, 11 7 12 42 एंड 15। फिर यहाँ पर सेकेंड सेंटेंस खत्म हुआ, फिर थर्ड सेंटेंस चालू हुआ, फिर फोर्थ। इस तरीके से हमारे सारे सेंटेंसेस को मैंने इस तरह के इनपुट सीक्वेंसेस में कन्वर्ट कर दिया। ठीक है, अभी भी ये इनपुट और आउटपुट के फॉर्म में नहीं है, अभी सिर्फ हमारे पास इनपुट का डेटा है, बट डोंट वरी, हम थोड़ी देर में इससे आउटपुट का डेटा एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। बट उसके पहले एक काम और बाकी है, और वो ये है कि ये सारे के सारे रोज जो हैं इनका जो साइज है वो बराबर नहीं है। जैसे इस रो का साइज है 2, इसका साइज है 3, इसका साइज है फिर से 2, इसका 3, इसका 4, और फिर बढ़ते जा रहा है। आइडियली क्या होता है कि आप जब सुपरवाइज्ड Machine Learning टास्क करते हो तो आपका जो इनपुट है, बेसिकली जो सारे रोज हैं उनका शेप बराबर होना चाहिए। तो आई गेस आप समझ पा रहे हो हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे जीरो पैडिंग लगाना पड़ेगा। हम क्या करेंगे, आगे उतने ही जीरोस लगा देंगे जितने किसी सेंटेंस में मैक्सिमम वर्ड्स हैं। उससे क्या होगा, सारे के सारे सेंटेंसेस का बराबर नंबर ऑफ आइटम्स हो जाएँगे। तो this is what we are going to do next. तो अब हमें सबसे पहले पता करना पड़ेगा कि कौन सा सेंटेंस है जो सबसे बड़ा है और उसमें टोटल कितने वर्ड्स हैं, ये हमें निकालना पड़ेगा, बिकॉज जीरो पैडिंग में आपको मैक्स लेंथ बताना होता है। तो बहुत सिंपल है, हम क्या करते हैं, हम हर सेंटेंस का लेंथ निकालते हैं और उसको एक लिस्ट में ऐड कर देते हैं। So basically I would write this code, length of x for x in input sequences. Basically यहाँ पे जितने भी सीक्वेंसेस हैं हम सबका लेंथ निकाल रहे हैं और उसको एक लिस्ट में ऐड कर रहे हैं। तो you can see this is the output. So सबसे पहले वाले का 3 है, उसके बाद कोई एक सेंटेंस है जिसका 14 है, फिर 16 है, अलग-अलग है। ठीक है, हमें क्या करना है, इसमें से जो मैक्स है वो कैलकुलेट करना है। इससे हमें पता चल जाएगा सबसे लंबा सीक्वेंस कितना बड़ा है। So you can see there is a sequence जिसका लेंथ इज 57। तो we would just store this in a variable. So I'll write, I'll just write max length is equal to 57. अब हम लोग जीरो पैडिंग करेंगे। सो जीरो पैडिंग करने के लिए केरास में ऑलरेडी एक यूटिलिटी है। सो हम लोग सबसे पहले उसको इंपोर्ट कर लेंगे। TensorFlow dot keras dot preprocessing dot sequence, import pad underscore sequence, ठीक है, एक्चुअली पैड सीक्वेंसेस होता है। अब आपको क्या करना है, इस फंक्शन को कॉल करना है और इसके अंदर आपको तीन चीजें प्रोवाइड करनी है। सबसे पहले आप क्या इनपुट देना चाहते हो, इनपुट हो जाएगा हमारा इनपुट सीक्वेंसेस। उसके बाद अपना मैक्स लेंथ बताते हो जो कि होता है equal to max underscore length, जो हमने अभी जस्ट क्रिएट किया। और फिर आपको ये बताना है कि वो जीरोस आप आगे लगाना चाहते हो या पीछे लगाना चाहते हो। तो हम पह-, पहले लगाना चाहते हैं, ठीक है, क्यों थोड़ी देर में आपको समझ में आ जाएगा। इसको आप जैसे ही रन करोगे, ये देखो गाइस, ये रहा आपका पहला सेंटेंस जिसमें सिर्फ 93 और 1 थे, तो इसके आगे 55 जीरोस हैं। फिर है 93, 1 एंड 13, इसके आगे 54 जीरोस हैं, ठीक है। तो इसको मैं वापस इनफैक्ट एक काम करते हैं, इसको एक वेरिएबल में स्टोर कर लेते हैं, पैडेड इनपुट सीक्वेंसेस। ओके, ये देखो, this is padded input sequences. अब हम लोग उस जगह पे आ गए जहां पे हम अपना इनपुट और आउटपुट अलग कर लेंगे। अब खुद सोचो, for every sentence this much is going to be our input and this is going to be our output. This much is going to be our input and this is going to be our output. So simple है, हम क्या करने वाले हैं, हम एक बहुत सिंपल सा लॉजिक लगाएंगे। हम बोलेंगे कि x is equal to padded input sequences. In fact पहले मैं आपको निकाल के दिखा देता हूँ। पैडेड इनपुट सीक्वेंसेस से हम निकालेंगे सारे के सारे रोज को, बट कॉलम्स लास्ट वाले को छोड़ के, and you would see this will be the output. यहाँ पे 93 आ गया, ये 1 छूट गया, यहाँ पे 1 आ गया, ये 13 छूट गया, यहाँ पे 11 आ गया, ये 7 छूट गया, ठीक है। तो ये बन जाएगा अपना x। और सिमिलरली y कैसे एक्सट्रैक्ट होगा, हम लिखेंगे पैडेड इनपुट सीक्वेंसेस, सारे रोज हमें चाहिए है लास्ट वाला। सो यू वुड सी कि फॉर एवरी सीक्वेंस हमने जो लास्ट वाला है उसको निकाल लिया।
ठीक है, इसको हमने y में ऐड कर दिया और इस तरीके से हमारे पास अब हमारा x भी है और y भी है। तो यहाँ तक हमने जो प्लान किया था, यहाँ तक हमने जो प्लान किया था ये हमने अचीव कर लिया। हमारे पास हमारा डेटा सेट आ चुका है। अब गाइज एक और इम्पॉर्टेंट डिस्कशन आपके साथ मुझे करनी है। सो, अभी तक अगर आपको याद होगा कि हमारा Strategy ये था कि हमने क्या किया था कि हमारा जो टेक्स्ट जनरेशन का टास्क था हमने उसको कन्वर्ट कर दिया था into a supervised learning task. This is what we did. But हमने ये डिस्कस नहीं किया कि सुपरवाइज्ड में ये रिग्रेशन टास्क है या फिर क्लासिफिकेशन टास्क है। आपको क्या लगता है? I would recommend एक बार वीडियो को पॉज करो और सोचो कि अगर आपके पास इस तरह का एक डेटा है तो आप इसको as a regression task use करोगे या फिर as a classification task use करोगे। अब अगर आप बहुत सिंपल सीधा सोचोगे तो आप बोलोगे कि सिंस आउटपुट में नंबर है तो ये रिग्रेशन टास्क होना चाहिए। But there is a problem. अगर आप इसको रिग्रेशन टास्क बना करके चलोगे तो प्रॉब्लम आएगा। प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे जो आउटपुट है it is discrete. सोच के देखो ना, ये टू क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? ये टू रिप्रेजेंट कर रहा है आपकी वोकेबलरी का सेकेंड वर्ड। ठीक है, what if आपका मॉडल जब आउटपुट दे रहा है तो वो 2.1 दे दे या 2.7 दे दे, तो इन नंबर से एसोसिएटेड कोई वर्ड्स ही नहीं है, और अगर वर्ड्स ही नहीं है तो आउटपुट नहीं आएगा। तो this is what I am trying to put कि इसको अगर आप एक रिग्रेशन टास्क की तरह यूज करोगे तो गड़बड़ हो सकती है। तो बेटर Strategy ये है कि आप इसको एज अ क्लासिफिकेशन टास्क बना दो। ठीक है, अब क्लासिफिकेशन में भी दो पॉसिबिलिटीज होती हैं, या तो बाइनरी क्लासिफिकेशन होगा या फिर मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन होगा। हम multi class classification setup use करेंगे। ध्यान देना हम क्या करने वाले हैं कि हम हमारे आउटपुट को वन हॉट एनकोडिंग लगा करके ट्रांसफॉर्म कर देंगे। ये बात समझने की कोशिश करो। सो, हमारे पास यहाँ पर आप देख सकते हो कि टोटल मिला करके नाइन वर्ड्स हैं और ये जो पहला रो है इसका आउटपुट है सेकेंड वर्ड। तो हम आउटपुट में सिर्फ टू नहीं भेजेंगे, हम आउटपुट में ये भेजेंगे चार पाँच छः सात आठ नौ। This is a one hot encoded vector और इससे भी यही समझ में आ रहा है कि we are going to use the second word as output. जब यहाँ पे थ्री होगा तो हम ये भेजेंगे, ठीक है, तो बेसिकली हम अपने आउटपुट को ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं और हम अपने सारे के सारे आउटपुट्स को रिप्लेस कर रहे हैं with their one hot encoded representation. ठीक है, वन हॉट एनकोडेड रिप्रेजेंटेशन बनेगा कैसे? जितने भी टोटल वर्ड्स हैं उतने ही आइटम्स होंगे आपके वन हॉट एनकोडेड रिप्रेजेंटेशन में। और जब प्रिडिक्शन होगा उस टाइम पे भी क्या होगा कि आपको, जैसे मान लो आपके पास टोटल नाइन वर्ड्स हैं, एक काम करते हैं थोड़ा छोटा लेते हैं, मान लो आपके पास टोटल थ्री वर्ड्स हैं, तो आपका मॉडल भी जो आउटपुट देगा ना वो एक तीन नंबर का आउटपुट देगा। So let's say the output is this, ये तीनों प्रोबेबिलिटीज हैं जीरो से वन के बीच में, सॉफ्ट मैक्स लगेगा। सिंस ये वाली प्रोबेबिलिटी सबसे ज्यादा है, हम आउटपुट मान लेंगे ये, और ये कौन सा है, फर्स्ट वर्ड। तो basically if this is the output, हम स्क्रीन पे प्रिंट कर देंगे फर्स्ट वर्ड को। If let's say this is the output, इसका मतलब the output is zero one zero, which means हम स्क्रीन पे प्रिंट कर देंगे सेकेंड वर्ड। तो ये पूरा डिस्कशन आपके साथ मैंने सिर्फ इसलिए किया सो that मैं आपको समझा पाऊँ कि हम एसेंशियली जो टास्क लेके चल रहे हैं वो एक मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन टास्क है। ठीक है, तो इस पॉइंट तक हम पहुँच चुके थे। हमारे पास अगर आप x का शेप देखो तो x का शेप है 863 रोज 56 कॉलम्स, और y का जो शेप है वो है फिलहाल 863। तो हमें क्या करना है, इसको वन हॉट एनकोडिंग करनी है, क्योंकि फिलहाल तो y सिंगल नंबर है, स्केलर है। ठीक है, तो हमारे पास एक फंक्शन होता है सिंपल सा केरास में। सो अगर मैं टेंसर फ्लो में जाऊं, उसके अंदर से मैं केरास में जाऊं, उसके अंदर यूटिल्स बोल के एक लाइब्रेरी है, उससे अगर मैं इंपोर्ट करूं टू कैटेगोरिकल को, और what I can do is मैं टू कैटेगोरिकल फंक्शन के अंदर अपने y को भेज दूं, और यहाँ पे मुझे बस स्पेसिफाई करना पड़ेगा कि नम क्लासेस कितनी है। तो नम क्लासेस उतनी होती हैं जितने आपके पास वर्ड्स होते हैं। सो हमारे केस में अगर आप ध्यान दो तो टोटल वर्ड्स कितने थे, अगर आपको याद होगा यहाँ पे ऊपर हमने टोकनाइजर के अंदर डाला था, तो हमें ये हर वर्ड के लिए एक इंडेक्स मिल गया था। अगर मैं इसका लेंथ निकाल लूँ तो मुझे पता चल जाएगा मेरे पास टोटल कितने वर्ड्स हैं। सो हमारे पास टोटल 282 यूनिक वर्ड्स हैं। So what I will do is I will come here and I will put I will put 282 here. Actually मैं 282 नहीं डालूंगा, मैं यहाँ पे 283 डालूंगा। और अब आपका काम है फिगर आउट करना कि मैंने यहाँ पे 283 क्यों डाला। अच्छा, एक काम करता हूँ, मैं आपको बता ही देता हूँ कि मैंने यहाँ पे 283 क्यों डाला। उसका रीज़न ये है कि अगर आप, अगर आप टोकनाइजर का जो आउटपुट है उस पर ध्यान दो, टोकनाइजर डॉट वर्ड इंडेक्स पे अगर आप जाते हो तो you will find one thing कि आपका जो आउटपुट है वो 1 से शुरू हो रहा है। ये देखो, पहला वर्ड का इंडेक्स 1 है, 0 से स्टार्ट नहीं हो रहा है। सो अगर आप यहाँ पे 282 दोगे तो वन हॉट एनकोडिंग हमेशा 0 से स्टार्ट होता है, तो वो जो लास्ट वर्ड कवर करेगा वो 281 वाले वर्ड को कवर करेगा, 282 वाला जो वर्ड है वो मिस हो जाएगा। दैट इज वाई मैं 283 दे रहा हूँ ताकि 282 वाला वर्ड भी कवर हो पाए। आई होप आप समझ पा रहे हो। तो what I will do is I will simply write y is equal to this, and now अगर आप y डॉट शेप निकालो, ये रहा हमारा आउटपुट, 863 rows, 283 columns. Every output is a 283, uh, number long sequence. So I'll just show you one. In fact मैंने सारे दिखा दिया। ये देखो, ये हमेशा 0 से स्टार्ट होगा, पहला वाला हमेशा 0 होगा बिकॉज हमने 283 ले रखा है। ठीक है, आई होप आपको समझ में आ रहा है। So now we are ready with our training data. हमारे पास x भी है, हमारे पास y भी है। अब हम लोग क्या करेंगे, हमारा मॉडल का आर्किटेक्चर बिल्ड करेंगे LSTM वाला, और फिर मॉडल को ट्रेन करेंगे। सो गाइज, अब मैं आपके साथ आर्किटेक्चर डिस्कस कर रहा हूँ, अ, जो हम लोग यूज़ करेंगे हमारे मॉडल को बिल्ड करने के लिए। सो हमारा architecture will consist of 3 layers. ठीक है, जो सबसे पहला लेयर होगा ना, वो होगा हमारा एम्बेडिंग लेयर। ये मैंने आपको आरएनएन पढ़ाते टाइम बताया था। अ, सो ये बेसिकली हमें एक डेंस वेक्टर देगा for every token of ours. हर वर्ड को ये, अ, एक डेंस वेक्टर में कन्वर्ट कर देगा, बेटर रिप्रेजेंटेशन होता है। उसके बाद हमारा LSTM का एक लेयर होगा, और फाइनली आउटपुट कैलकुलेट करने के लिए, सॉफ्टमैक्स वगैरह निकालने के लिए डेंस लेयर होगा। सो यहाँ से हमारा इनपुट जाएगा और इस तरीके से हमें आउटपुट मिलेगा। ठीक है, तो इसके डिटेल्स मैं थोड़ी देर में डिस्कस करता हूँ। पहले एक काम करते हैं, हम लोग इसको, अ, कोड में कन्वर्ट कर लेते हैं।
So this is the state of our, uh, code right now. What we will do is we'll first of all import the necessary libraries. So TensorFlow dot keras dot model से we will first import sequential model. Also from TensorFlow dot keras dot layers से हम लोग जो भी हमारे लेयर्स हमें चाहिए वो हम लोग इंपोर्ट करेंगे। सबसे पहले हमें चाहिए एम्बेडिंग लेयर, उसके बाद हमें चाहिए है LSTM और लास्ट में हमें चाहिए डेंस लेयर। इंपोर्ट हो गए। अब हम लोग क्या करेंगे, हमारा मॉडल बिल्ड करेंगे। So model will be a sequential model. सबसे पहले मॉडल में we will add the embedding layer. Embedding layer में आपको तीन इनपुट देने पड़ेंगे। पहला, आपके टोटल वोकैबुलरी काउंट कितना है, कितने वर्ड्स हैं आपके पास। टोटल 282 है, बट हम लोग 283 लिखेंगे। आ, हमारा जो आउटपुट डेंस वेक्टर होगा उसमें 100 नंबर्स होंगे, ठीक है। हमारा एम्बेडिंग का जो शेप है वो 100 होगा। एंड लास्टली जो हमारा इनपुट लेंथ है वो होगा 56, बिकॉज हमारा हर रो कंटेन्स 56 वर्ड्स। ये हो गया हमारा फर्स्ट। उसके बाद हम लोग ऐड करेंगे हमारा LSTM layer. और LSTM layer में आपको बस ये बताना है कि आपके हर LSTM, अ, गेट के अंदर कितने नोड्स होंगे। तो मैंने जो एक्सपेरिमेंट किया उसमें 150 नोड्स अच्छा काम कर रहे थे, तो 150 नोड्स हम लोग ले रहे हैं। Finally we will add our dense layer. Dense layer बहुत सिंपल है। डेंस लेयर में एग्जैक्टली आपको उतने ही नोड्स डालने पड़ेंगे जितने आपके टोटल वोकैबुलरी में वर्ड्स हैं। तो basically 283, because for every word आपको एक प्रोबेबिलिटी मिलेगा और जिस वर्ड का प्रोबेबिलिटी हाईएस्ट है वही आपका आउटपुट होगा। और जो एक्टिवेशन फंक्शन होगा वो आपको पता ही है, सॉफ्ट मैक्स होगा, ठीक है। और एक काम कर लेते हैं, मॉडल को जल्दी से कंपाइल भी कर लेते हैं। कंपाइल करने में आपको बस बताना होता है लॉस, जो हमारे केस में होगा कैटेगोरिकल क्रॉस एंट्रोपी, बिकॉज ये मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन है।
उसके बाद आपको बताना होगा आप कौन सा ऑप्टिमाइजर यूज करोगे। यहाँ पे मैंने अभी तक ज़्यादा एक्सपेरिमेंट नहीं किया है, so we are just going to take Adam. और आप कौन सा मैट्रिक्स ट्रैक करना चाहते हो, सो हम ट्रैक करना चाहते हैं एक्यूरेसी। और इसी के साथ हम लोग मॉडल का समरी देख सकते हैं। सो ये रहा हमारा टोटल वेट्स एंड बायसेस। ठीक है, इतने वेट्स एंड बायसेस कैसे आए ये समझना एक्चुअली इंटरेस्टिंग है। मैं आपको थोड़ा ही डिटेल्स बता देता हूँ, बाकी आप समझदार हो, खुद ही फिगर आउट कर लोगे अगर आपने LSTM के लेक्चर्स सही से देखे होंगे। सो देखो यहाँ पे हो क्या रहा है। सबसे पहले हमारे पास जो डेटा है, अगर आपको याद हो तो जो हमारा इनपुट x है उसका शेप है 863, 56। ठीक है, I in fact show you हमारा x कैसा दिख रहा है। सो, अगर मैं x को निकालूं तो this is x, this is the first sentence का input, this is second sentence का इनपुट एंड सो ऑन। ठीक है, तो यहाँ पर आप एक चीज नोटिस करोगे, बहुत सारे जीरोस हैं बिकॉज हमने जीरो पैडिंग किया, तो this this becomes a sparse vector. तो हम इसको डेंस वेक्टर में कन्वर्ट कर सकते हैं यूजिंग एम्बेडिंग्स। तो दैट इज वाई हम सबसे पहले क्या करेंगे, हम एक एम्बेडिंग लेयर यूज करेंगे। सो ये एम्बेडिंग लेयर क्या करेगा कि हमारे हर रो में टोटल मिला के कितने वर्ड्स हैं, 56 वर्ड्स हैं, यहाँ भी 56 वर्ड्स हैं, यहाँ भी 56 वर्ड्स हैं। वो हर वर्ड को यहाँ से एक वर्ड घुसेगा और हम हर वर्ड को 100 नंबर्स में कन्वर्ट कर रहे हैं। सो बेसिकली जब आप यहाँ से 1,56 का इनपुट दोगे, एक रो 56 वर्ड्स, आपको आउटपुट में मिलेगा 1,56, 100। हर सेंटेंस के हर वर्ड के लिए हमें 100 नंबर्स मिल रहे हैं। ठीक है, तो this is the first point that you have to understand. ये जो एम्बेडिंग लेयर है ये एग्जैक्टली यही काम कर रहा है। और इसमें टोटल वेट्स कितने हुए, 283 इंटू 100। 283 कहाँ से आया, आपके total number of words in your vocabulary, और 100 कहाँ से आया, आप सभी के लिए 100 डायमेंशनल वेक्टर आउटपुट कर रहे हो, तो that is why this is 283 100। ठीक है, अब आप ऐसे समझो कि आपके हर रो के लिए, यहाँ पे हर रो जो है, हर रो के लिए हर वर्ड के लिए एक हंड्रेड डायमेंशनल वेक्टर है, लाइक दिस। आई होप आपको समझ में आ रहा है। अब क्या करना है आपको, अब ये डेटा उठा करके आपको LSTM में देना है, ठीक है। अब आपको पता है LSTM तो टाइम लूप में काम करता है, तो this will be time step equal to one, this will be time step equal to two, this will be time step equal to three, और ऐसे टोटल कितने टाइम स्टेप्स होंगे? टोटल टाइम स्टेप्स होंगे 56, बिकॉज मैक्सिमम वर्ड्स 56 है। अब क्या होगा जब टाइम स्टेप 1 होगा, लेट्स से हम पहले इनपुट की बात कर रहे हैं, इस सेंटेंस की हम बात कर रहे हैं, तो इस सेंटेंस के केस में क्या होगा कि सबसे पहले हमने इन सारे के सारे वर्ड्स को 100 डायमेंशनल वेक्टर में कन्वर्ट कर दिया। अब यही डेटा हमें यहाँ पर भेजना है, तो जब टाइम स्टेप इक्वल टू 1 होगा तो ये जो पहला वर्ड है इसका जो 100 डायमेंशनल डेंस वेक्टर है जो हमें एम्बेडिंग से मिला वो हम यहाँ से इनपुट देंगे, ठीक है। कुछ आउटपुट कैलकुलेट होके अगले टाइम स्टेप पे जाएगा, अगले टाइम स्टेप पे हम सेकंड वर्ड को पकड़ेंगे और उसका 100 डायमेंशनल इनपुट यहाँ से देंगे, फिर आउटपुट कैलकुलेट होके अगले स्टेप में जाएगा, फिर यहाँ से हम अगले वर्ड का देंगे, और ऐसे करते करते लास्ट में हम फिफ्टी सिक्स्थ वर्ड का जो 100 डायमेंशनल वेक्टर है वो फीड कराएँगे और इससे हमें फाइनली हमारा आउटपुट मिलेगा एच फिफ्टी सिक्स, ठीक है। और ये जो एच फिफ्टी सिक्स है ये एक वेक्टर होगा वन कॉमा वन फिफ्टी डायमेंशन का, बेसिकली एक वेक्टर होगा जिसमें डेढ़ सौ नंबर्स होंगे। डेढ़ सौ नंबर्स क्यों हुए? बिकॉज आपका जो LSTM है उसमें 150 नोड्स हैं। आपको याद होगा जितने आपके नोड्स होते हैं एच टी का शेप एग्जैक्टली सेम होता है, तो दैट इज वाई वन कॉमा वन फिफ्टी। अब इस जगह से हम क्या करेंगे, एक डेंस लेयर लगा देंगे जिसमें एग्जैक्टली 283 नोड्स होंगे। सो यहां से आपके पास 150 के शेप का वेक्टर जा रहा है और 283 वाले लेयर में कनेक्ट हो रहा है, और इससे क्या होगा, हमें 283 आउटपुट्स मिलेंगे। और सिंस हमने सॉफ्ट मैक्स लगा रखा है, हर आउटपुट 0 से 1 के बीच में होगा, प्रोबेबिलिटी की तरह काम हो, काम करेगा, और फिर इन 283 में जो मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी होगी वही हमारा आउटपुट होगा। तो this is the architecture. Let me summarise. Embedding layer क्या कर रहा है, आपके हर वर्ड को 100 डायमेंशनल डेंस वेक्टर में कन्वर्ट कर रहा है, और इस तरह के कितने वेक्टर्स हैं आपके पास, 56, वन फॉर ईच वर्ड। अब आप क्या कर रहे हो, हर वेक्टर को उठा रहे हो और एक टाइम स्टेप में भेज दे रहे हो, और फिफ्टी सिक्स्थ टाइम स्टेप में जो आपको आउटपुट मिल रहा है उस वेक्टर को आप उठा करके एक डेंस लेयर में भेज दे रहे हो और इस डेंस लेयर से आपको एक 283 डायमेंशनल आउटपुट मिल रहा है और इस 283 डायमेंशनल आउटपुट में आपको वो नंबर निकालना है जो सबसे ज्यादा है और उसके कॉरस्पॉन्डिंग जो वर्ड है वही आपका आउटपुट होगा। ठीक है, तो आई गेस आपको ये समझ में आ रहा है कि जो हमारा Next Word Predictor है उसका आउटपुट हमेशा ट्रेनिंग डेटा से ही आता है। This is a must. ठीक है, तो now what we have to do is we have to simply train our model. So model को ट्रेन करने के लिए कुछ नहीं करना पड़ेगा आपको। You have to simply call model dot fit. You have to pass your x, your y और आपको बता देने हैं नंबर ऑफ ईपॉक्स कितने होंगे। In our case let's say हम 100 ईपॉक्स लेके चल रहे हैं और ये हमारा मॉडल ट्रेन होना स्टार्ट हो गया। एक बार जब ट्रेन हो जाता है फिर मैं आपको दिखाता हूँ एक्यूरेसी हम लोग कितना अचीव कर पाए। सो या गाइस, हमारा ट्रेनिंग प्रोसेस कंप्लीट हो गया and you can see after 100 epochs हमारा जो एक्यूरेसी है वो 94 के आसपास है। बहुत अच्छा है, बट खुश होने की ज़रूरत नहीं है, ये ट्रेनिंग एक्यूरेसी है। आई एम प्रिटी श्योर हमने जितना छोटा डेटा सेट यूज़ किया है इसमें जो टेस्ट एक्यूरेसी या वैलिडेशन एक्यूरेसी होगा वो उतना अच्छा नहीं होगा, बट ठीक है, कोई बात नहीं। ट्रेनिंग uh, में भी अगर पैटर्न्स पकड़ पा रहा है इट्स अ गुड साइन। ठीक है, सो अब हमें क्या करना है, हमें प्रिडिक्शन करना है। प्रिडिक्शन में हमें एक वर्ड या फिर एक सेंटेंस दिया जाएगा और हमें उसका Next Word Predict करना है। ठीक है, तो एक काम करते हैं, थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि हमारा वो टेक्स्ट है, क्या ले सकते हैं हम लोग, लेट्स से हमारा टेक्स्ट है मेल। ठीक है, क्योंकि mail us at Nitish dot CampusX at the rate Gmail dot com ये हमारे ट्रेनिंग डेटा में है। तो सबसे पहले मुझे फिर से क्या करना पड़ेगा, रिपीट करना पड़ेगा। सबसे पहले मुझे, अ, इसको टोकनाइज करना पड़ेगा, उसके बाद मुझे इसको पैड करना पड़ेगा और पैड करने के बाद फिर मैं इसका प्रिडिक्शन कर सकता हूँ। तीन स्टेप्स में हम लोग ये काम करेंगे। तो टोकनाइज करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले, अ, हमारे पास जो टोकनाइजर ऑलरेडी ट्रेंड है उसका हम लोग यूज करेंगे टेक्स्ट टू सीक्वेंसेस, और इसमें हम लोग पास कर देंगे टेक्स्ट को और ये हमें दे देगा 61। ठीक है, सिंगल वर्ड है, 61 है और हमें सिर्फ लिस्ट चाहिए, नेस्टेड लिस्ट नहीं चाहिए। तो ये हमारा, अ, हो गया। Let's call this token underscore text. अब हमें क्या करना है, इसको पैड करना है। सो हम लिखेंगे पैड sequence, actually pad sequences होता है, तीन चीज़ें बतानी पड़ेंगी। सबसे पहले हमें बताना पड़ेगा टोकन टेक्स्ट, ये हमारा इनपुट है। सिंस ये मल्टीपल इनपुट्स एक्सपेक्ट कर रहा है तो आप लिस्ट में प्रोवाइड कर रहे हो। उसके बाद आप बताओगे what would be the max length, in our case it would be equal to 56, क्योंकि हमारा मैक्सिमम लेंथ इज 56, and padding would be equal to 3, और ये हो जाएगा हमारा पैडेड टोकन इनपुट या टोकन टेक्स्ट, और ये मैं आपको प्रिंट करके दिखाता हूँ। सो या this is the output. ठीक है, और अब हमें बस क्या करना है, इसको अपने मॉडल में भेजना है। सो, बहुत सिंपल है, हम ये करेंगे कि हम लिखेंगे मॉडल डॉट प्रेडिक्ट और हम यहाँ पे भेज देंगे पैडेड टोकन टेक्स्ट। ये हमें एक 283 डायमेंशनल वेक्टर देगा। This is the output. ये देखो, अगर आप आपको मैं इसका शेप दिखाऊं तो this is the shape 283। Basically हमारे ट्रेनिंग डेटा में जितने भी वर्ड्स थे, हर वर्ड के अगेंस्ट एक प्रोबेबिलिटी आई है। हमें क्या करना है, उस वर्ड को निकालना है जिसकी प्रोबेबिलिटी हाईएस्ट है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं सबसे पहले एक काम करना पड़ेगा हमें, हमें नमपाई को इंपोर्ट करना पड़ेगा। मुझे नहीं पता मैंने किया है कि नहीं, but let's do it so that हम लोग N P dot arg max use कर पाए। वो हमें बता देगा कि किस पोजीशन पे सबसे हाईएस्ट प्रोबेबिलिटी है, 49। तो जो भी फोर्टी नाइन्थ नंबर पे वर्ड है ना, आ, वही हमारा आउटपुट है। So what we can do is कि हम टोकनाइजर डॉट वर्ड इंडेक्स पे जा सकते हैं, इससे हमें वो डिक्शनरी मिल जा रही है और हमें वो वर्ड चाहिए जिसके अगेंस्ट में 49 लिखा हुआ है। तो we can write a loop kind of thing here. So we can write for word comma index in tokenizer dot word index. ये डिक्शनरी है हमारी, इसके हमने आइटम्स निकाल लिए।
और यहाँ पे हम चेक कर रहे हैं कि if index is equal to equal to whatever this is, let's call it position, अगर पोजीशन के बराबर है then simply print the word. Let's run, और ये देखो मेल के लिए जो आउटपुट आ रहा है वो आ रहा है मेल वंस। ठीक है, आई होप आपको समझ में आ रहा है। और व्हाट इफ हमें एक, अ, इस तरह का सिस्टम बनाना है जो आगे के पाँच वर्ड्स प्रेडिक्ट करे। जैसे अभी तो ये सिर्फ एक ही वर्ड प्रेडिक्ट कर रहा है, मेल वंस। व्हाट इफ मुझे इसका भी नेक्स्ट वर्ड प्रेडिक्ट करना है, मतलब मेल वंस का आउटपुट क्या होगा वो प्रेडिक्ट करना है। In that case what we can do is, um, what we can do is we can run a loop. We can run a loop for I in the range of 5. पांच बार चलेगा ये लूप, और उस लूप के अंदर हम ये चीज़ें सारी बार-बार करेंगे। और what we will do is कि ये जो टेक्स्ट है बस हम इसको मॉडिफाई करते जाएँगे। तो शुरू में ये टेक्स्ट मेल है, अगला प्रेडिक्शन वंस आया तो हम इस टेक्स्ट को मॉडिफाई करके मेल वंस कर देंगे। तो यहाँ पर बस हमें क्या करना है, rather than printing we have to write text is equal to text जो पुराना है प्लस एक स्पेस प्लस जो भी वर्ड है, और इतना करके I would print whatever is inside text. So अब मैं अगर इसको रन करूं, mail once, mail once you make, once you make the payment, ये देखो गाइस सही काम कर रहा है, पांच वर्ड्स प्रेडिक्ट हुए। अगर आपको थोड़ा और अच्छे से विजुअली नोटिस करना है चेंजेस को तो we can import the time module, और यहाँ पे let's import a delay time dot sleep, दो सेकेंड थोड़ा ज़्यादा हो गया। मेल वंस फर्स्ट आउटपुट है, mail once you, mail once you make, mail once you make the, mail once you make the payment. सही है यार, सही काम कर रहा है। एक दो और हम लोग ट्राई आउट कर सकते हैं। एक और इनपुट मैं ट्राई कर रहा हूँ। सो मैंने अभी जस्ट वो एफ ए क्यू पढ़ा, वहाँ पे लिखा हुआ था N L P and deep learning. ये क्वेश्चन बहुत पूछते हैं लोग, data science mentorship program में एन एल पी और Deep Learning है कि नहीं। द आंसर इज नहीं है। देखते हैं यहाँ पे क्या प्रेडिक्शन आता है। Uh, so let's run this. Both are not a part. एक काम करते हैं, पांच के बदले दस करके देखते हैं। नेक्स्ट टेन वर्ड्स हम लोग प्रिडिक्ट कर रहे हैं। Both are not uh, part of this program's curriculum. Perfect. Uh, बस यहाँ पे आप गलती करना स्टार्ट कर दिया उसने, मे बी बिकॉज ये सेंटेंस खत्म हो गया तो उसके बाद उसने फिर से उसको लॉजिकल लगा कि करिकुलम होना चाहिए आउटपुट, बट ठीक है, ट्रेनिंग डेटा पे सही से काम कर रहा है। Um, एक और सेंटेंस मैं डाल सकता हूँ, total duration of the course seven months आना चाहिए, लेट्स सी। हाँ आ रहा है seven months. So the total course fee becomes 799। आगे आई गेस और होगा कुछ, बट ठीक है। <clears throat> ये ठीक काम कर रहा है गाइस, ये ट्रेनिंग डेटा पे अच्छा काम कर रहा है। बट व्हाट इफ मैं कुछ ऐसा दूं जो ट्रेनिंग डेटा में नहीं है, हमारे उस डॉक्यूमेंट में नहीं है, जैसे कि, um, I don't know what is the fee. Let's see अब क्या आउटपुट आता है। What is the fee of the course for data science? <laughs> ठीक है, मतलब थोड़ा सा, अ, फिर भी आई गेस थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट पिक करके बता पा रहा है। आई एम एक्चुअली इम्प्रेस्ड कि ये ठीक ठाक ही काम कर रहा है। अ, आप ट्राई आउट कर सकते हो और भी चीज़ें। ऑब्वियसली बहुत छोटा डेटा है और बहुत अच्छा काम नहीं करेगा, अ, चीज़ें चेंज करने पे, बट जो भी है अभी तक हमने जितना कम डेटा इसको प्रोवाइड किया, जितना कम ट्रेनिंग हमने किया, उसके बेसिस पे the output is pretty pretty, uh, impressive. ठीक है, तो आई होप आपको यहाँ तक चीज़ें समझ में आ गई। So one last thing, uh, video ख़त्म करने के पहले, uh, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको एक टास्क दे रहा हूँ मैं। आपको क्या करना है कि आप इस मॉडल को ट्रेन करते हुए वैलिडेशन एक्यूरेसी भी कैलकुलेट करना। मैं दोबारा से नहीं कर रहा, it would take time, but I am pretty sure the validation accuracy will be poor, अच्छा हो ही नहीं सकता। तो आपके मन में क्वेश्चन आएगा कि हम अनसीन डेटा पे अच्छा performance कैसे ला सकते हैं, ओवरफिटिंग कैसे रिड्यूस कर सकते हैं। अ, तो दो तीन तरीके हैं और उनमें से सबसे पहला और सिंपल तरीका है more data. हमने जो डेटा यूज़ किया है ना, बेसिकली तीन चार पेजेस में जितने वर्ड्स हो सकते थे उतना ही डेटा था। अराउंड 283 यूनिक वर्ड्स थे, छोटा सा डेटा था, उस पर भी अच्छा रिजल्ट दे रहा है ट्रेनिंग के ऊपर। टेस्टिंग के लिए आपको और डेटा लाना पड़ेगा। तो मैंने जो वीडियो की शुरुआत में आपको बोला, कैगल पे दे रहा सर्टेन डेटा सेट्स, जहाँ पे जोक्स का डेटा है, कोट्स का डेटा है, किसी टीवी सीरीज का स्क्रीन प्ले का डेटा है। तो इस तरह की चीज़ें अगर आप लाते हो, it would take more time to train obviously, but अगर आप उन डेटा सेट्स पे ट्रेन करोगे you would get better test result, validation result. Second is कि आप हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग कर सकते हो, हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग कर सकते हो। जैसे कि अगर आप यहाँ पर जाओ मॉडल के Architechture में, तो बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे बदली जा सकती हैं, ठीक है। जैसे कि इस LSTM cell में हम 150 यूनिट्स लेके चल रहे हैं, व्हाट इफ हम बढ़ाएं या घटाएं। आ, उसके अलावा आप यहाँ पर ऑप्टिमाइजर्स चेंज कर सकते हो, लर्निंग रेट चेंज कर सकते हो, यहाँ पर आप ईपॉक बढ़ा घटा सकते हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों के साथ आपको थोड़ा सा खेलना होगा और इवेंचुअली फिर आपको ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिल जाएंगे। And obviously the third thing is advanced architectures, right. तो कुछ मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि आप स्टैक्ड LSTMs use कर सकते हो, मतलब आपने यहाँ पर एक लेयर यूज किया है, आप मल्टीपल लेयर्स यूज कर सकते हो लाइक दिस, और you can use bi directional LSTMs, ये मैंने आपको पढ़ाया नहीं है, आगे हम लोग पढ़ेंगे। या फिर और भी एडवांस जो आपके आर्किटेक्चर्स होते हैं, जैसे कि ट्रांसफॉर्मर्स, ठीक है, जीपीटी, बर्ट, ये सब जो एडवांस ट्रांसफॉर्मर्स हैं वो आर्किटेक्चर्स और बेटर रिजल्ट देंगे। तो इन तीनों का combination will definitely give you a better next word predictor. But जो भी है, हम अभी सीख रहे हैं, हमने जस्ट स्टार्ट किया है। फॉर स्टार्टिंग हमने आज सीखा कि कैसे आप एक टेक्स्ट जनरेशन टूल बना सकते हो। आई होप आपको ये सीख करके मजा आया, and I am pretty sure आपके दिमाग में आइडियाज एक्सप्लोर कर रहे होंगे कि क्या मैं ये बना सकता हूँ, क्या मैं ये बना सकता हूँ। I would recommend go and experiment. ये जितना आप एक्सपेरिमेंट करोगे उतना अच्छे से सीखोगे, ठीक है। सो या that's it for the video guys. अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करना, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ टू सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।